दोस्तों, आपके मन में हमेशा एक गुथली आती होगी कि एक fighter plane aircraft carrier पर कैरियर पर कैसे उतरता है आमतार पर एक fighter plane को जमीन पर 2500 मिट के रन्वे की ज़रूर होती है लेकिन carrier पर 2500 मिट का रन्वे ही होता है आये जानते हैं कि फिर्भी plane इस पर कैसे उतर जाता है fighter plane की पूच पे एक hook लगा रहता है जिसको tail hook बोलते हैं और जहाज पे एक मोटा लोई का wire लगा रहता है जिसको arrestor wire बोलते हैं carrier पर इस प्रकार के 4 wire लगे होते हैं जिसमें से pilot को दूसरा या तीसरा wire पकड़ना होता है जैसे ही plane का hook किसी एक wire में फसता है plane बहुत कम दूरी में जाके रुख जाता है यह wire बहुत मजबूत steel के मने होते हैं बट फिर भी इनको हर 125 लेंडिंग के बाद बदलना होता है यहाँ गुत्ती सुल जाने के लिए एक like और subscribe तो बनता ही है धन्यवाद